Welcome back to our YouTube channel crypto big bull. दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं baby doge coin को लेकर, क्या कोई बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है वो हम कवर अप करेंगे इस वीडियो में और आपको बताएंगे जो भी लेटेस्ट न्यूज़ निकल कर आ रही है baby doge coin को लेकर। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। उससे पहले बात करेंगे एक बार अभी जो क्रिप्टो मार्केट की। अगर मैं the global crypto market cap की बात करूँ 1.02 ट्रिलियन की है और 6% लगभग यहाँ पर डिक्रीज है लास्ट डे के अकॉर्डिंग। और वहीं पर अगर मैं बिटकॉइन के प्राइस की बात करूं इक्कीस हज़ार एक सौ अड़सठ डॉलर के अराउंड ट्रेड कर रहा है। अथीरियम सोलह सौ सैंतीस डॉलर पर है। और वहीं पर दोस्तों अगर मैं शिबा इनू की बात करूं तो शिबा इनू में भी हमें एक जो गिरावट देखने को मिल रही है यहाँ पर। सो चेक कर रहे थे शिबा इनू अभी कितने नंबर पर जो है रैंक कर रहा है, ट्वेल्थ नंबर पर रैंक कर रहा है और प्राइस जो है 0.4 टाइम जीरो के साथ 1 3 की सीरीज में बना हुआ है। लेकिन वहीं पर दोस्तों अगर मैं baby doge coin की बात की जाए तो baby doge coin के प्राइस में जो 3.63% लगभग जो है डिक्रीज हुआ है लास्ट 24 आवर्स के अकॉर्डिंग। और लास्ट 24 आवर्स में जो ये लो गया था 13 की सीरीज में गया हुआ 1399 और जो हाई था 1467 के अराउंड गया है। 232 नंबर पर रैंक कर रहा है, तीन लाख पैंसठ हजार प्लस लोगों ने वॉच लिस्ट में इसे ऐड कर रखा है, 1.6 मिलियन प्लस इनके जो होल्डर्स हो चुके हैं। अगर मैं कम्युनिटी की बात करूं बहुत स्ट्रांग है baby doge coin की, लोगों ने इनसे बहुत अच्छा खासा होल्ड बनाकर रखा हुआ है और जिस हिसाब से baby doge coin अपने प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा है उस अकॉर्डिंग आने वाले दिनों में इसका जो फ्यूचर है वो ब्राइट है, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। और आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं क्या कोई बड़ी अपडेट है। तो इनके अगर हम ट्विटर अकाउंट पर आते हैं 1.5 मिलियन इनके फॉलोअर्स हैं। और वहीं पर दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी जो न्यूज़ निकल कर आ रही है 7 घंटे पहले baby doge एनएफटी की तरफ से, अगर आप स्टेक your two D NFT, अगर आप अपना टू डी एनएफटी वहाँ पर स्टेक करते हैं तो आपको मिलेगा receive a free three D NFT progress. तो ये एक अच्छी बात है baby doge coin जितने भी एनएफटी वगैरह बाय करते हैं उनके लिए। और अगर ऐसे ही baby doge coin धीरे धीरे अपना स्टेप्स आगे करते जाएंगे तो आने वाले दिनों में दोस्तों baby doge coin का भी जो फ्यूचर है वो आपको देखने वाला मिलेगा। इसके अलावा एक और ट्वीट किया गया था 17 तारीख को, जो है रीट्वीट किया गया था। यहाँ पर देखिए Meta spend 10 billion on their metaverse in 2021 and this is what Zuck post today. तो यहाँ पर ये ट्वीट करने का इनका मतलब यही था दोस्तों, जो लोग अभी जो मेटावर्स में ट्रस्ट नहीं रखते हैं, गेमिंग में ट्रस्ट नहीं रखते हैं, उनके लिए ये ट्वीट रखा गया है कि 2028 के बाद एक फ्यूचर की प्लानिंग है, मेटावर्स की प्लानिंग है, एनएफटीज का जो दौर आने वाला है उसकी बात को लेकर यहाँ पर इन्होंने रीट्वीट किया है कि आप इस पर विश्वास कीजिए, आने वाले समय में जब मेटावर्स का टाइम आएगा तो वो जो टाइम रहेगा, वो जो फ्यूचर रहेगा, वो मेटावर्स का ही रहेगा। तो ये इन्होंने एक रिव्यू रीट्वीट करके यहाँ पर पब्लिश किया हुआ है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं क्या कोई बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है बैन की तरफ से, अथीरियम डेली की तरफ से। ट्रेंडिंग प्रोजेक्ट है दोस्तों। अगर सर्टिक की रिपोर्ट की बात की जाए तो सर्टिक में देखिए ट्रेंडिंग प्रोजेक्ट में baby doge फर्स्ट नंबर पर है, बीएनबी चैन सेकंड पर है, शिबा स्वैप थर्ड पर है। तो baby doge coin यहाँ पर पहले नंबर पर है। वहीं पर अगर मैं कॉइन एक्स ग्लोबल की बात करूं, कॉइन एक्स ग्लोबल में सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला जो कॉइन है वो बिल्कुल baby doge coin है। यहाँ पर सेकंड पर है C H Z, B T C है, डॉज है, ई ओ एस। तो फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर भी baby doge coin जो बना हुआ है। तो इसके अलावा अगर मैं और कोई अपडेट के रिगार्डिंग बात करूँ तो दोस्तों ये आपको पता है अठारह जो तारीख को इनका ए एम ए सेशन हुआ था, उसकी पूरी वीडियो आप जाकर चेक कर सकते हैं, सर्टिक के साथ हुआ था इनकी रिपोर्ट। इसके अलावा बाइनांस को लेकर दोस्तों काफ़ी चर्चा में रहता है baby doge coin की, बाइनांस में कब लिस्टिंग होगी, कैसे लिस्टिंग होगी। तो बिल्कुल दोस्तों बाइनांस में लिस्टिंग भी इसकी हो सकती है, जिस अकॉर्डिंग इनकी जो कम्युनिटी है रीट्वीट करती है और जिस अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं बाइनांस के सीईओ की तरफ से, उनकी तरफ से baby doge coin को लेकर काफ़ी जो है हिंट दिए जाते हैं, उस अकॉर्डिंग देखने वाला समय रहेगा दोस्तों। आने वाले समय में बिल्कुल baby doge coin की जो लिस्टिंग है वो बाइनांस में आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन उसके लिए अभी हमें थोड़ा वेट करना पड़ेगा क्योंकि इतनी जल्दी बाइनांस भी लिस्ट जो है वो करने वाला नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि लिस्टिंग हो नहीं सकती है, बिल्कुल लिस्टिंग होगी, लेकिन थोड़ा समय जो है वो रखना होगा। यहाँ पर देखिए एक और ट्वीट किया गया बारह घंटे पहला, दो, दो हज़ार बीस you missed Doge and Shib, twenty twenty one you missed baby Doge, twenty twenty second who's missed. तो यहाँ पर हो सकता है baby doge coin का ही नाम आ जाए दोबारा, या हो सकता है जैसे लवली इनो प्रोजेक्ट है या, या मैं बात करूं बी राइज प्रोजेक्ट है उसका। तो आपको क्या लगता है, आप भी कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में यही अपडेट्स थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं आपको नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।